इंजाब में और चंडिगर में सिख्खो में बीजेपी का अधार बहुत बड़ा है मनीश्ट वारी जो है वो बार-बार संजे टंडन को ओपन डिवेट के लिए बुला रहे हैं वो कहा रहे हैं भी वो इसकादुली नहीं है कि वो डिवेट कर सके अधियास रहा है जब जो पवन मंसल एक्षे लड़ा है मिलीश्ट वारी ने हमेशा उनकी खलापत की चंडिगर में जो उनकी टीम थी हमेशा उन्होंने पवन मंसल के हराने का काम किया है कि यहां से सांशद रही है तो आप एक काम ऐसा बता सकते हैं जो चंडिगर की ड्वेल्मेंट के लिए उनका काम किया हुआ है फिर दूसरा किरन खेर का मलकाना हग के लिए जो अपना रियाबिटेशन प्रोणी उनके लिए उनके लिए उनके पूरा काम किया और आज पीच नमस्कार दोस्तों मैं हूं राजियंदर दत और आप देख रहे हैं अर्थप्रकास टीवी दोस्तों जैसे जैसे मौसम का पारा बढ़ रहा है उसी तरह से सियासी सरगर्मियों का पारा भी दिन प्रति दिन बढ़ रहा है एक जुन को चंडिगर में चुनाव होने वाले है लोग सबा चुनाव के मद्य नजर सभी पार्टियों ने अपने जो प्राने कारे करता हैं जो कारे करता उनके साथ पिछल लंबे समय से जुड़े हुए हैं उन सब को एक तरित कर उनकी ड्यूटियां लगाई हैं उनको काम सापा है कि यहां की जनता को यहां की पबलिक को साथ एसोसियेट करें अपने साथ जोड़ें और आने वाले जो एक जून के चुनाव हैं उनमें एक अच्छे रिजर्ट्स ले सकें आज चुनावी चर्चा में हमारे दर्मियान चंडिगर भाजपा से एड़ोकेट स्टिंदर सिंग जी मौजूद है आज बात करते हैं उन स्टिंदर जी आप ने बहुत एक्टिव राजनिती की है 98 में जब परधान मंतरी नरिंदर मोदी जो आजकल परधान मंतरी है पहले यहां पर संक्रा मंतरी थे तो चंडिगर में रहे हैं तो उस समय आप यूथ के प्रेजिट रहे हैं यहां पर जिला देख्षते आप यू राजनिती में नजर नहीं आए फिर एलेक्शन के दरम्यान एक दम से आपके दर्शन हुए आपको देखना हुआ तो इसके पीछे की क्या रिजन रहे हैं मैं एक्टिव तो शुरू से हूँ इसके पीछे कोई नराजगी तो नहीं थी नहीं नराजगी कोई नहीं कोई नही से यही बात करें, मैं लगवरती जनता पार्टी का गडड जोड था अकाली दल के साथ, और कांग्रेस पार्टी और आम आदमी पार्टी अलग चुनाव लट रहे लेकिन इस समय चंडीगर में आम आदमी पार्टी और कॉंग्रस मिलकर चुनाब लगे हैं भारती जनता पार्टी और अकाली दल का जो गटबंदन है वो तूट गया है तो किस तरह की समीकर्ण बन सकते हैं आपको क्या लगता है कितने कॉन्फिडंट है आप इस चीश को लेकर देखिए जो चुनावी गनीत है अगर पिछला गनीत देखते हैं उससाब से तो अकाली दल हमारे साथ नहीं है और पिछले चुनाव में नीज था कारपरेशन में भी नहीं था हमारे साथ, तो पंजाब की रायनिती चंडीगर की रायनिती में काली दल का बड़ा महत्तपुरू रोल रहा है, प्रतून के जाने के बाद, बीजेपी ने जो खाई भरी है, उसमें भी काफी काम किया, और इसमें हमारे पास काफी जो लोग है, जो सिख बंदो हैं, जो काली दल का वोट बैंक का, वो हमारे साथ काफी अच्छे त्रिक्के से लगा, और पीछे मोदी जी ने दो तिन काम ऐसे की हैं, जैसे अभी अफगानिस्तान से, जिनका असाब का अजिस्टाब से नेरागा, उनको बेज़त के लाया गया, तो फिर आपने देखा ही है, बिए दिल्ली में, जहां पर शीषग गुर्द्वारा साब में कभी कोई चीजे होती नीती, वहां पर परतारमंती रेगुलर जाते हैं, फिर गुर्द्वारा साब में जाना, फिर उनके बाद परकाश अपने जगह स्थान पे करना, संतों को मिलना, औ साब से पंजाब में और चंडिगड में, सिखो में बीजेपी का अधार बहुत बड़ा है, आपने अभी चंडिगड की राजनिती की बात की, चंडिगड मेर चुनाब की चंडिगड मेर चुनाब में जो अनिलमसी परकरन हुआ, तो जो इस समय ओपोजिशन है, वो इसको बहुत बड़ा मुद्दा बना रहे है, क्या आपको लगता है, इस एलेक्शन में एक मुद्दा बन सकता है? उसके जब दोनों केंडिड हार गए, तो इसका मतलब क्या है? चंडिगड में बीजेपी का अधार है, तो जो मुझे लगता है भी जो चीजे बोल रहे हैं, वो सब जो डाइस है, उसके हम ना जाए, प्रंतु जो चुनाब आप आल्टी के मेर ने करवाई, सीनियर कोई काम ऐसा बता सकते हैं, जो चंडिगड की ड्वल्मेंट के लिए उननों किया है? देखिए, सडकों पे जो उनका काम किया हुआ है, फिर दूसरा किरन खेर का मलकाना हग के लिए, चंडिगड की हाउसिंग बोर्ड में मलकाना हग के लिए, जो अपना रियाबिटेशन के लिए उनके लिए उनके लिए उनके लिए उनके लिए उनके लिए उनके लिए पूरा काम किया, और आज पिछे सर्वे हो गया है, सब कुछ हो गया, एक परसेस होता है, उसमें टाइम लगता है, बड़ अभी तो उनको पिछे लोटिस आया, पिछले दूना में में बता जिनको 20-25-30-40-40-40 साल होगे बने होगे, उन में क्योंकि जुरूरत के साफ से वहां के जो बचिन्दे थे उन्होंने अपने मेकान बेच दी है, पावर टोननी पे नहीं लोग आगे, और जिन्होंने अपने बेचे, यह नहीं भी कोई जा मुझभूरी में बेचे होंगे, ज साफ से यह परॉलम आइए, फिर क्या होता है उसका निकारन करने लिए वहां पे अड्मिशेशन के लिए जब हमारा दौा पढ़ता लोगों इंद्वांड आती है, तो सर्वे होता है, सर्वे में यह देखा जाता है, जो सर्वेश एड्मिशेशन कराती भी वह बाकिए, य आपको नहीं लगता कि 10 साल का समय इस चीज के लिए बहुत लंबा समय हो गया उसमें जो एड्मिशेशन की पावरे होती है जो एड्मिशेशन ने काम करना तो उसमें लगता सर्वे एक दिन में नहीं होता न सर्वे के लिए एक महौल बनता है पूरी परमीशन नहीं पढ़त है कि कही न कहीं तो यह कहा जाता है कि जो कलोणिया बनी है वह कांग्रिस नहीं कलोणिया उनको द मिलना चाहिए उस इस ची सब को घर मिला मनीश्ट वारी जो है वो बार-बार संजे टंडन को open debate के लिए बुला रहे हैं वो कहा रहे हैं भी वो इस काबिल ही नहीं है कि वो debate कर सके तो क्या करना संजे टंडन debate के लिए क्यों नहीं जा रहे हैं भाई साब एक भगोडा जो अपने किसी भी अलाके में सिंसिर नहीं रहा लुझ्याना में लड़ा उसके बाद अगली बारी कपाल्टी ने उसे कहा भी आपको टिकट देने जीत गया वहां से तो भाई साब जी वो मार हो गए मैंने एलेक्शन नदी लड़ा उसके बाद एलेक्शन नदी लड़े उसके बाद अननपूरसाब में इनको टिकट मिली अननपूरसाब में पांस साल रहे उसके बाद वहां पर बिरीनो एंकाम किया जो गुरू की नगरी को छोड़ गे इदर दर भागता है वहां पर काम नहीं को तो उस बहुड़े के साथ आप क्या बात करना जादे हैं। और बेसिकली अर्बन नक्सल वो कोई अगर उनकी अगर बातों पे जाओगे उनकी बातों पे कभी निकालो सर वो उनकी सोच जो टोटली वो नक्सल वादी वाली सोच असर अच्छा चंडीगड में जो मिनोरिटीज है जैसे मुसलिम वोट है सतरहेजर की आसपासिया मुसलिम वोट है, क्रिस्चन वोट है या मिनोरिटीज के जो SEC.BC जो है उनकी वोट को आप कितना प्रतिशत वोट भाजपा कनवर्ट कर रही है अपनी तरफ क्या लगता रही है इस समय जो Christians में हमारा अच्छा काम है Muslim में हमारी जोजनाई चल रही तो मुझे लगता भी उनका भी हमें प्यार मिलेगा अभी पिछले दिनों में बड़ा एक मुद्दा चला था कि चंडीगर में जो गाउं है चंडीगर के आसपास जितने भी चंडीगर के अंदर जो गाउं आते हैं यूटी के अंदर जो गाउं आते हैं वो सब उन्होंने सोसाइटी बनाई पिंड बचाओ सोसाइटी तो लोग कहीं न कहीं कहते हैं हम विरोध करेंगे भारती जनता पार्टी का तो आपको क्या लगता है कि उनको किसी हद तक मनाया जा रहा है या उनके साथ कोई रापता काइम किया जा रहा है तो पिंड बचाओ जो कमेट्टी है उसके भी केई बाट है कोई आप से चलती है कुछ बीजीपी से चलती है जो आप वाली पिंट बचाओ कमेटे जिसमें उनके कारे करता है वो naturally बात बोलते है जो आप और कांग्रस को फूट करती है जो पिंट बचाओ हमारे कारे करता हो हमारी बात बोलते है तो इस कारण से यह बायस नहीं है इसा नहीं है इनकी सब की political affiliations है उस साथ से बात करते हैं अभी मनीश्टवारी ने एक बात कही कि संजे टंडन को कार्पेटर के एलक्षन लडने चाहिए, उसको MP के लेक्षन ही लडने चाहिए, तो कैसे देखते हैं आप इस चीज़ को? देखिए, ये बात मैंने जब पड़ी थी, तो मेरे को बड़ा दुख हुआ था, विकोज उसने कार्पेटर को ललका रहा है, हम मैं भी कार्पेटर रहा हूं, कार्पेटर इतने काम करता है, सुबह त्री टायस सिस्टम है, और सबसे बड़ी बात है, जो इनको कहते हैं त्री टायस सिस्टम बनाया था जब उसमें आपका कार्पेशन भी है, सरपंची भी है, सरपंची भी है, और आपके MLA और MP भी है, आप हर दूसरे आदमी को कैसे, दूसरी संस्ता को कैसे D-Mean कर सकते हो, D-Mean का जब मतरब कहता है, कैसे उनको नीचा दिखा सकते हो, तो राष्टी मुद्ग की हमें नहीं समझ रहती कै, हम राष्टी मुद्ग प्यों किया, हम अन्तराष्टी मुद्ग भी बात करते है, बेस्क पपालिक्स है, और इनको यहीं नहीं नहीं पता, जया जा यह HA partial परना नहीं चाहते हैं, सर्दार पटेर हुआ था सर्दार पटेर, सर्दार पटेर कार्पेटर नहीं रहे, सर्दार पटेर का उन्होंने लीट नहीं किया, उसके बाद वो देश के ग्रह मंतरी बने, वैसे तो उन्हों प्राइम मिनिस्टर बनना था, प्रन्तु इनके fallen, अगर वह बन जा तो अज देश की स्तिति बिगड़ी होती है, सुद्री होती है, siis सुद्री होती है, अब अज इस सब से काम कर रहे हैं, तो आज हम कहां से काम होता है, बिगड़ी है नेरुप त участe, प्रितेय चे करन आगे जो चल रहा है, नजर ही नहीं आ रहे है इस बार election में देखिए जहां तक सत्पल जैन जी MP है वो additional solicitor general है तो सरकारी post पे हैं और उनका government के काम देखते हैं तो उस दिश्टी से वो अपना जो एक दैरे में रहे के काम कर सकते हैं वो ही काम कर रहे है पर एक उनका cadre है उनके कुछ समर्थक है मुझे कहीं न कहीं वो समर्थक भी नजर नहीं आए वो ऐस दिन नजर आए उसके बाद के नजर नहीं आए उससे पहले भी नजर नहीं आए उनके स्वास्ते की दिक्कت भी रहते है ना सार देखे कहीं न कहीं जो यह दिन होते है आपके लेक्शंज वाले पुराने जो लीडर होते हैं उनका रॉल बहुत ऐहम होता है उनके एस्पिरिंसे इस होते हैं तो वो मिलकुल भी नजर नहीं आए दोनों नोमिनेशन वाले दिन मेरे साथ गेंटा बैठ रहे हैं र अभी योगी जी आए है तो परा स्टेज पे आपके बैठ आगे हैं जी जय दिन नदा जी आया है या जो योगी जी आया है या जवे बाशन उन्हों दिये दूनों टाइम लिए जी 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 तो उनका जो मारक दर्श पिरसे नजर आएं तो इस समय को र आपका चंडिगर्ण की राजनित्य का रोल्ड़ का परटेश उम्हारे इन्य वरी में झाश एपांगल आपके सेundy को मैं जहां हुआरे पे मैं लगने के कहा। अकाली दल को स्पोर्ट करने वाले लोग दी हैं। तो वोट शेर का जो फरक है वो आपको लगता है कितना को फरक पड़ेगा उस चीज़ का वोट शेर का जो क्योंकि परसेंटेज तो कटेगी कटेगी और ये लोग कटे हो जाएंगे। उसमें आपको रायनिती में जब हम लेक्शन की बात करते हैं तो कभी-कभी एक और एक दो नहीं होते हैं कभी-कभी उसमें बड़ा फरक आता है जब हम नैसिस करते हैं और आप ऐसे आंकड़े आपको मिल भी जाएंगे दूसरी बात है अकाली दल का अपने से अलग होने का जो आपने कहा है और आपका वहां पर जुड़ने का आपको मैं थोड़ा दर बैक्रोंड में ले चलता हूँ यहां पर हर्मोन दवान जी हमेशा एलेक्शन लड़े हैं हमेशे इंडिपेंडन लड़े हैं पार्टी से लड़े हैं पिछले पार्टी से लड़े तो उनको कुछ वोट मिली थी तो आप अगर उसका बेस बना के चलते हैं एक कारपिशन का बेस है तो इनकी वोट आपके सामने आ जाती है और दूसरा क्या होता है इस समय जो हर्मोन धवन इस समय तो पुवान किरपा से आप उपर चले गए हैं और जहां भी हैं उनकी आपनों को शान्ती मिले प्रंतु उन का बेटा और उनकी पत्री जो दोनों काउंसलर भी रहे हैं और काफी पोस्ट दोनों इस समय बीजेवी में आ चुके हैं उनके आने से भी एक अफेक्ट पड़ता है फिर शुबास चाबला जी भी इस समय जो कांग्रेस समय तोड़फोर का उसमें चली है तो उसमें शुब प्रास चाबला जी हमारे बीच में आ चुके हैं उसके लावा पवन बंसल जी क्योंकि आप एक मिनिश्ट वाड़ी का ऐसा इत्यास रहा है जब जब पवन बंसल ने लेक्शन लड़ा है मिनिश्ट वाड़ी ने हमेशा उनकी खलाफत की है चंडीगर में जो उनकी टीम थी हमेशा उनने पवन बंसल के हराने का काम किया है तो इस कारण से पवन बंसल जी भी उनसे नराज है वो भी उसके साथ नहीं है तो वो चीज़े जब हम पूरी कल्कुलेशन करते तो आपको लगता भी वी आरून दा बेटर एच पिछले जनों एक बड़ा मुदा बहुत गर पिछले दुनों एक मुदा रहा है कि नीड बेसे चेंजे जो थे उसको लेकर प्रावल्म रही है उनको तोड़ने के ऑर्डर भी आ गए थे तो उस चीज़ पर आप क्या समझते हैं इस बार जो मुद्दे रहेंगे जो लोकल मुद्दे रहेंगे उन पर कितना काम किया है पर देखे उसमें तो एक किरन खेर का बहुत बड़ी है काम किया हुआ है यह मेरे को लगवाग यार है 2016 की बात है जो 1516 में उसमें मनिंदर सिंग्या पे हाउसिंग बोड की चेर्मेन होते थे तो अपने हाउसिंग बोड के जो बड़े दो ती लीडर है वो उसमें कमेटी म मेंबर भी थे तो एक उन्होंने पास किया था और काफी यह अपनी जगा है मालो आपके पास 60 फूट आपके पास जगा लाटेड है अगर 60 फूट में कुछ बेड़ा चोड़ा हुआ तो कुछ चोड़ा था अगर आपने 60 फूट के बीच में कुछ भी कंस्रक्शन की हुई अब अपने एरिया जो आपको लाटेड है तो उन्होंने उसको तोड़ने का मना कर दिया था उसका उन्होंने कहा था इसकी नोटिफिकेशन जारी हुए है तो इसका ओडर भी आ है सब कुछ लोगों भरे है नक्षे बना बना के दिये आ आर्चिटेक्ट नहीं होगी है सर म यह अगर आप बात करोगे, सब कुछ आएगा, उन्दा ग्राउंड है, क्योंकि मुझे इस करके यादा, क्योंकि जितने भी चोटे ग्रुप से चोटी पार्टियां जो है, आज की जिएट में सबसे बड़ा मुद्दा यही लेकर चाहिए, जो नीट वेस का है, वो वन टाइ बनने वाली है, वो मोदी जी की सरकार बनने वाले हो, बीजेपी मानती है भी उनको बन सेटलमेंट उनकी होगी, तो वो उसके लिए लगेंगे और क्योंकि आपको टूट आया जब गोवर्मिट बन जाती है, यूटी में हमारी होती है, और उपर केंदर सरकार में होती हो, संदर जी एक और सवाल है, भारती जनता पार्टी जब भी वोट मांगती है, वो मोदी के नाम पे वोट मांगती है, कभी वो भारती जनता पार्टी के नाम पे वोट नहीं मांगती, या लोकल कैंडिड़ जो भी है उसके नाम पे वोट बहुत कम मांगा जाता है, अक्सर मो लिड्रों की वैलियो कुछ भी नहीं है। CA आपका लागू करवाय हो तो उसको तो फिर क्योंकि लोग प्यार इतना करते हैं सब कुछ करते हैं तो मोदी जी को तो फिर सब प्यार आप भी करते हैं मैं भी करते हैं तो मोदी जी को सारा फैन भी है मोदी जी के लिए अब काम भी करते हैं मोदी जी की बाद आती है तो स्वच भारत अभियान की बाद चलती है। चंडीगड सिटी ब्यूटिफुल। स्वच भारत की बाद करते हैं तो जो चंडीगड है इसका साथ सभाई में, खूपसूरती में कभी नमबर वन पे नाम आता था। आज इसकी रेटिंग बहुत नीचे चली गई है। जबकि पिछले 10 साल से यहां भारती जनता पार्टी रही है, तो इसके पिछले कारण क्या रह सकते हैं। अब आपने स्वाल बहुत अच्छा कुछ है। आज की डेट में, आप कह रहे हैं इतना नमबर, इतना नमबर है। जब रेटिंग शुरू हुई थी न, उस समय के आप कांग्रस के बेहान निकालके देखो। भी यह रेटिंग करना देश में बड़ा घढ़न काम है। वह रेटिंग नहीं करने चाहिएं हम वैसे ही वो है, नमबर वन पे है, वो है, फ्रांट वान है, तो आज की डेट में क्या हुआ, आज पूरे देश में मोदी जी न जब रेटिंग शुरू की, सबी जगा ने अपना-पना काम करना शुरू कर दिया, जो जो शेहर लगे होगी तो उन्होंने अपने सीवरेज अपना-पना-पना-पना-पना-पना-पना-पना-पना-पना-पना-पना-पना-पना-पना-पना-पना-पना-पना-पना-पना-पना-पना-पना-पना-पना-पना-पना-पना-पना-पना-पना-पना-पना-पना-पना-पना-पना-पना-पना-पना-पना-पना-पना तो इस कारण से नंबरों का खेल है, जिसे हमारे नंबर वन बाएंगे, अपने भी नंबर बना जाएंगे, जेड़ा तुसी सानवाज जी डियरते विचे लगदा है, भी सारे तौड़े मादेव नाल, सारे चंडीगर्दे बासियान हो, और इवन जिते जिते तौड़े चैन स्थिती नों बहुत अग्ये लेके गे हैं, और मेरा सारा नंबेदन है, चाहे 370 होए, राम मंदर होए, चाहे लोकल परशाशन होए, जिदा उन्ही स्वच पारदिकाल किती है, उसे विच उन्हाने एक्स्टा उन्हीं काम किते हैं, फिर श्रक्षा दी दिस्टीरे काम किते सब्सक्राइब करते हैं, और संजी टंड जी जी साड़ी परतिआशी है, लोकल परतिआशी है, लोकल तो लावा, असे उन्हानों 2-9 में उन्हाना काम करता रहें, कम करते करते में, कई चीजा नहीं दिखिया है, हीजे सीय कंपनी भी अपनी चलाँ दे है, और कोरोना काल द और सानु लादावी जे ऐसा बंदा चंडीगर नू मिल दा है ते चंडीगरदा सभागे होएगा और सानु लादावी जडी मीध है उसते पुरी उतरंगे यही मेरा तॉड़ी दश्कानू रखेस्ट कर रहे हैं ते मेरा एक नाई तुसी मनू ए बोलने मोका दिता भी तुसी कि मैं अपने बहुत कुछ बोलना चाहाँ क्योंकि तोड़ा सवाल है मेरा अपना तॉड़े के दश्का के नुवेदन है ठीक है अश्तंदर जी आप हमेरे स्टूडियो में आई थैंक्यू थैंक्यू वेरी मच्छ थैंक्यू बहुत शुक्ए सश्सी काल जी